हेलो दोस्तों, आ गई है आपके लिए भारत की पहली इलेक्ट्रिक कार्गो वैन और पैसेंजर वैन। तो महिंद्रा पेश करता है आपके सामने महिंद्रा इलेक्ट्रिक सुप्रो कार्गो और पैसेंजर वैन। तो आज का हमारा वीडियो इसी के ऊपर रहने वाला है। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। वीडियो में हम गाड़ी के फुल स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो बताएंगे ही, साथ ही आपको फीचर्स के बारे में भी बताएंगे और आपके मन में जो सवाल उठेंगे उनके बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए अधिक देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज के इस हमारे महिंद्रा इलेक्ट्रिक सुप्रो सेशन को। महिंद्रा की तरफ से आने वाली इस इलेक्ट्रिक सुप्रो वैन को भारत के मॉडर्न सिटीज़ के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। यह वैन e-commerce के साथ ही courier service और ट्रांसपोर्टेशन जैसे कामों के लिए उपयुक्त है। इलेक्ट्रिक सुप्रो आपको पूरी तरह इको फ्रेंडली तो मिलती ही है, साथ ही आपको यहाँ पर विभिन्न प्रकार के फ़ायदे भी मिल जाते हैं। जैसे हम फ़ायदों की आप बात करें तो इसमें आपको मॉडर्न फ्रंटल डिज़ाइन तो मिलता ही है, साथ ही स्पेसियस एंड कंफर्टेबल सीटिंग का ऑप्शन भी आपको यहाँ मिलता है। यहाँ पर आपको बढ़िया लेग स्पेस भी मिल जाता है। अब जीरो ऑन एमिशन यानी कि यह गाड़ी आपको किसी भी प्रकार के उत्सर्जन के बिना मिलती है। यह गाड़ी बहुत ही इको फ्रेंडली मानी जाएगी। वहीं इसे चार्ज करना भी बहुत आसान है। इसे आप एक मोबाइल फ़ोन की तरह चार्ज कर सकते हैं। इसमें आपको 15 एम्पियर का प्लग पॉइंट दिया जाता है, जिसमें 0 से 100% चार्ज होने में मात्र 8 घंटा 30 मिनट का ही समय लगता है। साथ ही यहाँ पर आपको एक यूनिक इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर भी लगाकर दिया जाता है, जिसमें आप बैटरी परसेंटेज के साथ ही कितने समय पर आपकी बैटरी खाली होगी, यह कितना किलोमीटर चल सकती है, स्पीड, गियर एंगेज्ड और टोटल रनिंग यानी कि आपकी गाड़ी कितनी चली है, यह सब भी देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको लिथियम आयन बैटरी का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि बहत्तर वाट में आती है। इस इलेक्ट्रिक सुप्रो में आपको एक ख़ास बात यह मिल जाती है कि आपको यहाँ पर रिवाइव का ऑप्शन मिलता है। रिवाइव यानी कि आप बैटरी ख़त्म होने के बाद अपनी गाड़ी सात किलोमीटर तक एक्स्ट्रा चला सकते हैं, जिससे कि आप अपने नियरेस्ट चार्जिंग पॉइंट को ढूंढ सकें। इस इलेक्ट्रिक सुप्रो में आपको यह ऑप्शन बहुत ही खास दिया जा रहा है और साथ ही यहाँ पर आपको अन्य भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। यह भारत की पहली इलेक्ट्रिक सुप्रो वैन है, जो कि 10 लोगों के बैठने की सुविधा के साथ आती है। यहाँ पर 10 लोग आसानी से बैठ सकते हैं और यहाँ पर बहुत ही शानदार आरामदायक सीट्स का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। वहीं कार्गो वैन की बात करें तो महिंद्रा की इस गाड़ी में आपको बहुत ही शानदार स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर आपको 2330 लीटर तक का स्पेस मिल जाता है कि बहुत ही बड़े पेलोड यानी कि 600 केजी से अधिक के पेलोड को ले जाने में सक्षम रहती है। अब यहाँ पर गाड़ी के कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस पर नज़र डालें तो हम पहले गाड़ी की बैटरी और इलेक्ट्रिक मोटर पर नज़र डालेंगे। गाड़ी की बैटरी में आपको पैक रेटिंग 200 एम्पियर आवर की मिलती है। पैक रेटिंग से तात्पर्य यह रहता है कि कोई भी बैटरी एक निश्चित समय में कितनी मात्रा में करंट रिलीज़ करती है। अब मोटर की बात करें तो यहाँ पर आपको एसी इंडक्शन वाली तीन पीएच की मोटर मिलती है। इसकी मैक्सिमम पावर 25 किलोवाट की रहती है, जो 3000 आरपीएम में। और टॉर्क की बात करें तो यहाँ पर आपको 90 न्यूटन मीटर का के साथ आता है, जो कि 1500 आरपीएम में मिलता है।
परफॉर्मेंस पर नज़र डालें तो यह गाड़ी आपको 60 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड के साथ और रेंज पैसेंजर वैन में 112 किलोमीटर की और कार्गो वैन में आपको 115 किलोमीटर तक की रेंज मिल जाती है। गाड़ी को चार्ज होने में ज़ीरो से 100 परसेंट तक आठ घंटा तीस मिनट का समय लगता है, जो यहाँ पर आपको एक बहुत ही शानदार रेंज के साथ बढ़िया मात्रा में स्पीड के साथ आती है। अब व्हीकल डायमेंशंस पर नज़र डालें तो गाड़ी की कुल लंबाई आपको तीन हज़ार सात सौ अठानबे एम एम की, चौड़ाई एक हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम और ऊंचाई एक हज़ार नौ सौ बाईस एम एम की मिलती है। गाड़ी का व्हील बेस आपको एक हज़ार नौ सौ पचास एम एम का और ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ तीस एम एम का मिलता है। इससे पता चलता है कि गाड़ी अच्छे खासे डायमेंशंस के साथ बढ़िया लंबी और चौड़ी मात्रा में मिल जाती है। गाड़ी में आपको एक अच्छी मात्रा में पेलोड भी मिलता है। वहीं सस्पेंशन में गाड़ी के फ्रंट में आपको MacPherson strut with coil spring suspension और रियर में आपको लीफ स्प्रिंग टाइप का सस्पेंशन मिल जाता है। लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन बहुत ही बहुत ही मजबूत सस्पेंशन रहता है, जो कि एक शानदार लोडिंग कैपेसिटी के लिए सक्षम रहता है। वहीं गाड़ी के टायर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको 155 बाई एट्टी आर थर्टीन रेडियल के ट्यूबलेस टायर्स वो भी 33 सेंटीमीटर में मिलते हैं, जो कि एक बढ़िया साइज़ के टायर्स रहते हैं इस गाड़ी के लिए। गाड़ी के फ्रंट में आपको हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक्स और रियर में हाइड्रोलिक ड्रम टाइप के ब्रेक्स लगाकर दिए जाते हैं और गाड़ी में आपको दो साल या फिर चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है। वहीं बैटरी की वारंटी की बात करें तो इस गाड़ी की बैटरी में भी आपको तीन साल या फिर चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी दी जाती है। वारंटी के मामले में तो आपको गाड़ी में एक बहुत ही शानदार वारंटी मिलती है। अभी हमने आपको जो स्पेसिफिकेशंस बताए, यह तो दोनों गाड़ियों में कार्गो वैन और पैसेंजर वैन दोनों में ही सेम थे लगभग। अब दोनों में कुछ स्पेसिफिकेशंस अलग-अलग हैं, उन पर हम नज़र डालें तो दोनों गाड़ियों की सीटिंग कैपेसिटी को देखेंगे। कार्गो वैन में आपको ड्राइवर प्लस को ड्राइवर की सीटिंग कैपेसिटी मिलती है, वहीं पैसेंजर वैन में आपको ड्राइवर प्लस नाइन सीटर्स यानी कि टेन सीटर वाली सीटिंग कैपेसिटी मिलती है। वहीं कार्गो वैन में आपको लेंथ, विड्थ और हाइट को देखें तो यहाँ पर आपको छः फीट लंबा, चार फीट चौड़ा और चार फीट ऊंचा कार्गो बॉक्स मिल जाता है। इस कार्गो वैन का लोडिंग वॉल्यूम 2330 लीटर तक का रहता है और पेलोड 600 केजी का। जीवीडब्ल्यू की बात करें तो दोनों ही गाड़ियां पैसेंजर वैन और कार्गो वैन यहाँ पर 1920 केजी के जीवीडब्ल्यू के साथ और कर्व वेट की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों का कर्व वेट 1320 केजी का रहता है। ये थे गाड़ी के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस। अब आपके मन में बहुत से सवाल उठ रहे होंगे, जैसे गाड़ी रेंज कितना देती है। महिंद्रा की यह गाड़ी आपको कार्गो में 115 किलोमीटर तक का रेंज और पैसेंजर वैन में 112 किलोमीटर तक का रेंज देती है। अब आपके मन में दूसरा सवाल यह उठ रहा होगा कि हम इसे चार्ज किस माध्यम से करेंगे। सुप्रो को आप चार्ज करने में आठ घंटा तीस मिनट का समय लगता है। इसे चार्ज करने के लिए पंद्रह एम्पियर का प्लग पॉइंट चाहिए आपको। अगर आप कहीं सफ़र पर निकले हैं और बीच में ही बैटरी ख़त्म हो जाए तो।
इसमें डरने की कोई बात नहीं है। यह गाड़ी आपको सात किलोमीटर का एक्स्ट्रा रिवाइव देती है। इस सात मिनट में आप अपने नियरेस्ट चार्जिंग पॉइंट को ढूंढ सकते हैं। रिवाइव का ऑप्शन इस गाड़ी में आपको बहुत ही शानदार ऑप्शन मिलता है। यह ऑप्शन आप इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर से एक्टिवेट कर सकते हैं। और आपके मन में अगला सवाल यह उठ रहा होगा कि हम रिवाइव को एक्टिवेट किस प्रकार करेंगे और कितनी बार कर सकते हैं। हमने आपको बताया कि हाँ, आप रिवाइव को इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर से एक्टिवेट कर सकते हैं और रिवाइव को आप पूरी बैटरी लाइफ में पाँच बार एक्टिवेट कर सकते हैं। यह सिर्फ एक इमरजेंसी फीचर है। अब आप सोच रहे होंगे कि इलेक्ट्रिक सुप्रो को चार्ज करते वक्त अगर आपने इसे टच किया तो क्या आपको शॉक लगेगा? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इलेक्ट्रिक सुप्रो के सिस्टम को इसी प्रकार डिज़ाइन किया गया है कि आपको इस प्रकार की दुर्घटनाओं से बचाया जा सके। लेकिन हम आपको यह सुझाव अवश्य देंगे कि आप कभी भी जब स्विच को टच करें या फिर इसे चार्ज करें तो आप सूखे हाथों से ही इसे चार्ज करें। बैटरी आपको बहुत सारी सुरक्षा के परतों के साथ मिलती है। यह आपको इस प्रकार की दुर्घटनाओं से हमेशा ही बचाती है। अगर आपको इस गाड़ी से जुड़ी हुई कोई अन्य जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो ये था एक वीडियो महिंद्रा इलेक्ट्रिक सुप्रो के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और साथ ही अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारी नई आने वाली वीडियोस सबसे पहले मिल जाएं। और हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी हम आपके लिए ऐसी ही नई नई वीडियोस लाते रहते हैं। और साथ ही वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।